कॉंग्रेस पार्टी की ब्रस्ट नीतियां और आम आद्मी पार्टी के ब्रस्टाचार में और उनके तक्नीक में किसी प्रकार का कोई डिफरेंस नहीं है दोनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे आज सुभह से ही ड्रामा और आम आद्मी पार्टी की नौटंकी हम सभी टेलिवीजन के माध्यम से देख पा रहे हैं अगर सही माइने में बोला जाए तो कॉंग्रेस और आम आद्मी पार्टी के पापों का जो नौटंकी है वो एक ही किस्म का है आज जिस प्रकार के जो सीन देखने को मिल रहे हैं आम आद्मी पार्टी का जो ड्रामा देखने को मिल रहा है आप याद करिए चन्द दिनों पहले ठीक इसी प्रकार का दृष्य राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी का देखने को मिल रहा था जब राहूल गांधी जी को भरष्टाचार के मामले में पूछताच के लिए बुलाया गया था तो ठीक इसी प्रकार कॉंग्रेस पार्टी नौटंकी करने में लगी थी इसी प्रकार से कॉंग्रेस पार्टी प्रदर्शन करने में लगी हुई थी और आज ये अतीश्योगती नहीं होगी अगर ये कहा जाए कि ये जशने भरष्टाचार है पहले तो भ्रष्टाचार कीजिए दलाली कमाईए और उसके उपर जब आपसे पूछा जाए सवाल जब आपसे सवाल पूछताच किया जाए तो आप जश्न मनाईए जिस प्रकार से मनीश शिशोदिया आज एक खुले कार में अपने समर्थकों के साथ नारे लगाते हुए फूल माला डाले हुए निकले हैं ऐसा लग रहा है मानों कोई किलाफ फतेह करके वापस आ रहा है कप होगा करप्शन का तो आम आदनी पार्टी उसमें दुनिया की नंबर एक पार्टी सावित होगी शिद्ध होगी तो ये कहना आज अतीश्योक्ती नहीं होगा कि जिस प्रकार की दृष्या आज भारत देख रही है ये आम आदनी पार्टी का सलिब्रेशन अफ करप्शन जशने भ्रष्टाचार है सुबह से हमने देखा कि पहले माता जी ने टीका लगाया और उसके बाद ये सारा का सारा ड्रामा चल रहा है ये पहली बार नहीं है कि मनीश शिशोदिया जी के साथ इस प्रकार का ड्रामा हम देख रहे हैं आप याद करिए नवाब मलिक जी सतेंद्र जैन जी संजे रावत जी कि सारे लोग इसी प्रकार से अपने घरों से निकले थे आप याद करिए जब नवाब मलिक के उपर भ्रष्टाचार का आरोप लगा था अजो अपने घर से वो निकले थे तो उनका भी टिका लगाया गया था संजय राउद जी का भी इसी प्रकार से विदाई की गई थी और तो और सतेंद्र जैन जी को भारत रत्न मिलना चाहिए इस प्रकार से अरविंद केजरिवाल जी ने उनका स्वागत किया था मगर इन में से कोई भी व्यक्ती जेल से बाहर नहीं आ पाया हर व्यक्ती आज जेल में नवाब मलिक भी जेल में है सतेंद्र जेन भी जेल में है और संजे राउत भी घोटाले में जेल में आज तक उन्होंने ये evidence प्रस्तुत नहीं किया है कि उन्होंने भृष्ट अचार नहीं किया और नतीजा है कि आज भी वो जेल में बन देए हैं कोई भी भृष्ट वेक्ती कभी नहीं कहता है कि मैं भृष्ट हूँ जितने भी भृष्ट वेक्ती हैं दुनिया के वो कहते हैं मैं तो दूद का धुला हुआ हूँ मैं तो पाक साफ हूँ जी ये तो मेरे उपर राजनेतिक दवाब के कारण से जूटे आरोप लगाए गए और आज आम आदनी पार्टी और मनीश इशोदिया भी यही कर रहे हैं मनीश जी हमने आपसे छे सवाल पूछे थे तकनीकी सवाल टेकनिकल क्वेश्चन से आस्ट आउट ओफ यू यह जो दारू गोटाला है शराब गोटाला है यह जो एकसाइस पर आपने करप्शन किया उसमें हमने कुछ तकनीकी सवाल पूछा था हमने यह सवाल पूछा बा कि कानूनन मैनुफैक्चरर्स को रिटेल के सेक्टर में उतारना गहर कानूनी है आपने मैनुफैक्चरर्स को रिटेल की सेक्टर में उतारा नहीं उतारा आपने उसका जवाब नहीं दिया हमने सवाल पूछा कि मनीश जी ये जो एकसाइस पॉलिसी आपकी बनी थी ये जो दारू घोटाला आपने किया क्या उससे दिल्ली के राजस्व को स्टेट एक्षचेकर को नुकसान हुआ या नहीं हुआ आपने उसका जवाब नहीं दिया हमने पश्ट सवाल पूछा था अगर आपकी ये एक्साइस पॉलिसी इतनी अच्छी थी तो क्या कारण रहा जो आपने एक्साइस पॉलिसी को आनन फानन में वापस लिया अर्विंद केजरिवाल और मनीश शिशोदिया ने इसका भी जवाब नहीं दिया और हमने बड़ा पश्ट सवाल पूछा था कि क्या कारण था कि 144 करोड रुपिया आपने इन शराब माफिया ठेकेदारों का माफ किया किसके कहने पे माफ किया अपने यारों का 144 करोड रुपिया क्यों माफ किया जबकि ये गैर कानूनी था ये कैबिनेट से पारित नहीं हुआ था इसका भी जवाब मनीश जी आपने नहीं दिया जितने भी तकनीकी सवाल पूछे गए किसी का जवाब नहीं दिया मैं विश्व का ब्रह्मांड का सबसे बढ़िया सिक्षा मंत्री मैं गुजराज जाऊंगा तो ये हो जाएगा फलाना हो जाएगा अरे जो सवाल ब्रस्टाचार से जुरे हुए हैं उसका जवाब दे दीजिए यहां वहां की बात करने की अवशक्ता नहीं है आप जवाब इसलिए नहीं दे रहे हैं क्योंकि आप जानते हैं आपने और केजरिवाल जी ने मिलकर करोडो रुपय का घपला किया है मोटा माल कमाया है और इस विशह से आप भली भाती अवगत हैं मैं यह पूछना चाहता हूँ मनिशी शोदिया जी कि आप वही पार्टी है न जो पार्टी कभी अन्ना हजारे जी को लेकर आकर जिसने ब्रस्टाचार के खिलाफ अंदुलन छेडा था जिसने यह कहा था we will fight against corruption इंडिया against corruption और पूरे भारतवर्ष में आपने ये प्रतिग्या ली थी कि हम ब्रस्टाचार के खिलाफ लड़ेंगे आप सोचिए कितनी बड़ी नौटंकी पाटी है कि जो लोग तथाकथित रूप से भ्रस्टाचार के खिलाफ लड़ने आये थे आज वही सबसे कटर बैमान पाटी बनके उबरी है पूरे भारतवर्शे आज वही लोग भ्रस्टाचार के केंद्र बिंदू में स्थापिते हैं और तो और ये केवल भारती जंता पाटी नहीं कह रहे अन्ना हजारे जी इनके प्रनेता जिनको लेकर ये पाटी शुरू हुई थी उन्होंने भी चिट्टी लिख करके अर्विंद केजरिवाल और मनी मौझूद है भारतिय जंता पाटी ने इसी मंच से तीन तीन चार चार स्टिंग ऑपरेशन जो पब्लिक डोमेन में थे उसे हमने जारी किया स्टिंग ऑपरेशन में जो मोटा माल देने वाले लोग थे उन्होंने स्पष्ट रूप से वो तकनीक भी बताया जिस तकनीक के म में पूछा तो बीच प्रेस कांफरेंस को छोड़ करके मनीशी शोदिया बिना जवाब दिये वो चले गए क्यों चले गए मनीश जी आपके पास अगर जवाब होता तो आप छोड़ देते आप जवाब देते मगर आपने स्टिंग ऑपरेशन का भी जवाब नहीं दिया का करण क्योंकि आपको भी पता है करप्शन और भ्रष्टाचार तो आपने किया है आश्चरे का विशय है सत्यंद्र जैन के लिए अर्विंद केज्रिवाल कह रहे थे इनको भारत रत्न मिलना चाहिए और दो दिन से अर्विंद केज्रिवाल कह रहे हैं ये मनीश शिशोदिया तो भगत सिंग है मैं आज देश से अपील करता हूँ दारू के ठेकों से पैसा मारने वाला दारू के ठेकों को बाटते समय भ्रष्टाचार करने वाला उसकी कंपेरिजन आप महा महीम भगत सिंग से करेंगे देश पे शहीद होने वाले भगत सिंग से करेंगे और ये ब्रश्टाचार कर यह आप सोचिए किस व्यक्ति की कंपेरिजन किस व्यक्ति के साथ किया जा रहा है भगत सिंग इस इन इंस्टिटूशन भगत सिंग रिप्रेजन सेक्रिफाइज भगत सिंग हिंदुस्तान का स्वाभीमान है और मनीश शिशोदिया और अर्विन पेरिजन किया है तुलना की है यह द्रश्टता है यह उचित नहीं है माफी मांगनी चाहिए और एक नया प्रचलन आजकल शुरू हो गया है जब भष्टाचारियों से आजकल सवाल जवाब करने के लिए उन्हें बुलाया जाता है उन्हें चित्थी भेजी जाती है तो य हम सत्याग्रह करेंगे आपने कभी सुना है सत्याग्रह on corruption यह भगत सिंग का भी अपमान और महात्मा गांधी का घोर अपमान है राहुल गांधी भी वहीं गय थे और मनीश शिशोदिया भी वहीं दिस नो डिफरेंस अप्सलिटली कॉंग्रेस पार्टी की ब्रस्ट नीति सेम कॉइन मंदुगन मैं आज इतना ही कहूंगा कि यह जो जशने भरस्टाचार मनाया जा रहा है आम आदमी पार्टी का कि अपने आप में बहुत ही विभच्स है आज सुबह व्यक्तिगत रूप से भी मुझे बहुत तकलीफ हुई जब मैंने टीवी आन किया और तमाम च शोदिया जी राजगाट जा रहे हैं माला पहन के ओपन गाड़ी में हाथ हिला हिला के जा रहे हैं मैं तो देशवाशियों से और आप सभी से एक अपील करूंगा विनम्र अपील करूंगा ब्रश्टाचार का महिमामंदन कभी नहीं होना चाहिए इस देश में कोई भी बच्चा यह न समझे कि ब्रश्टाचार के माध्यम से मैं हीरो बन सकता हूं और यही चेश्टा आम आदमी पार्टी की है तो कनवर्ट अवाइस इन्टो देविक्ट्री जिसमें हमें भाग नहीं लेना है हमें सच्चाई को उजागर करना है सच्चाई को दिखाना है थैंक यू सो मच झाल